दोस्तों, मैं Dr.Mukesh kumar. इससे पहले वाले वीडियो में हमने मुस्लिम विधि के अंतर्गत होने वाले विवाह के प्रकार के बारे में पढ़ा। आज हम उनमें से ही एक विशेष तौर पर होने वाले विवाह के बारे में चर्चा करेंगे, वो है मुता विवाह। मुता विवाह का अर्थ, प्रकृति, उसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, उसके आवश्यक तत्व और मुता विवाह की विधिक प्रासंगिकता क्या है, उसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। मुता विवाह मुस्लिम विधि के अंतर्गत माने गए विवाहों में से एक प्रकार है। इसका अर्थ प्रकृति के बारे में बताएंगे कि मुता विवाह मुस्लिम विधि की शिया विचार पद्धति द्वारा मान्य एक अस्थायी विवाह होता है। मुत्ता शब्द का अर्थ होता है उपभोग, एंजॉयमेंट या उपयोग। हेफिंग के अनुसार कानून संदर्भ में इसको आनंद के लिए किया गया विवाह भी कहा जाता है। मुत्ता विवाह एक अस्थायी विवाह होता है जिसमें पत्नी को देय मेहर की धनराशि निश्चित होती है और विवाह का समय निश्चित होता है। अर्थात हम कहें कि मुत्ता विवाह क्या है कि किसी मुस्लिम पुरुष द्वारा किसी महिला से ऐसा विवाह जो एक निश्चित समय अवधि के लिए और निश्चित मेहर के एवज में, हम सीधे शब्दों में कहें तो जैसे जिस तरह वैश्यवृत्ति होती है उस तरह का प्रकृति का विवाह है कि एक आप एक मूल्य का भुगतान करेंगे, उसकी एवज में जो एक दिन एक टाइमिंग फिक्स की जाएगी उतने टाइमिंग तक आप उस महिला के साथ संपर्क में रह सकते हैं। तो ये मुत्ता विवाह है जिसमें समय और मेहर दोनों निश्चित होंगे। सुन्नी विधि में इसे मान्यता नहीं दी गई है क्योंकि इस विचार पद्धति के अनुसार विवाह की संविदा में विवाह की अवधि का निर्धारण नहीं किया जा सकता और इस प्रकार एक निश्चित और सीमित अवधि के लिए विवाह सुन्नी विधि के अंतर्गत शून्य है, परंतु शिया विधि इसको मान्य करती है। शिया विधि के अंतर्गत मुता विवाह अवधि का निर्धारण होना आवश्यक है, लक्षण है और नियत अवधि चाहे एक दिन हो, एक महीना हो, एक वर्ष हो, कितनी भी हो सकती है। अर्थात मुस्लिम संप्रदाय में या मुस्लिम विधि में कहें कि दो मुख्यतः दो दो विचारधाराएं हैं, सुन्नी विधि और शिया विधि। सुन्नी विचारधारा के लोग जो हैं वो इस विवाह को स्वीकार ही नहीं करते हैं। वो ये कहते हैं कि विवाह की अवधि निर्धारित और निश्चित नहीं की जा सकती। शिया विधि, शिया संप्रदाय के जो लोग हैं वो इसको स्वीकार करते हैं और वो ये कहते हैं कि इसमें अवधि का निर्धारण किया जाना आवश्यक है। वो कितनी भी हो सकती है, एक दिन हो सकती है, एक महीना हो सकती है या एक साल हो सकती है। अब हम इसके ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के बारे में जानेंगे कि मुत्ता विवाह कब से शुरू हुआ, कब इसके इसका बैकग्राउंड क्या रहा। इसमें है कि इस्लाम के उद्भव के पूर्व अरब के समाजों में अनेक स्त्रियां अपने अपने खेमों में पुरुषों के समागम किया करती थी। इस प्रकार के समागम से न तो कोई उन्हें पर, पारस्परिक दाम्पत्य अधिकार जैसे उत्तराधिकार मिलता था और न ही उस सहयोग से उत्पन्न होने वाले संतान का जनक का कोई हक होता था। वह केवल अपने माता की संतान समझी जाती थी। प्रत्येक पक्ष एक दूसरे को जब चाहे सहवास से बहिष्कृत कर सकता था। अर्थात ऐतिहासिक पृष्ठभूमि इस विवाह की, मुत्ता विवाह की ये रही है कि जिस महिला पुरुष आपस में सेक्सुअल रिलेशन कायम करते थे, किंतु उसमें किसी प्रकार का कोई, जैसे हस्बैंड वाइफ में राइट और ड्यूटीज़ होती हैं आफ्टर मैरिज, इस तरह की कुछ भी अधिकार और दायित्व उत्पन्न नहीं होते थे। और जो संतान है उसका भी पिता के पिता से कोई अधिक उत्तराधिकार प्राप्त नहीं होता था, केवल वो अपनी माता की संतान माने जाते थे। और किसी भी समय पुरुष और स्त्री अपने पक्षकार को दूसरे, जो दूसरा पक्षकार है उसको सेक्सुअल रिलेशन किए जाने से बहिष्कृत कर सकती थी। आधुनिक मुत्ता इस्लाम के पूर्व की इस अरब प्रथा जो है उसको संशोधित कर चुका है। अब इस्लाम में मुत्ता विवाह के लिए कुछ निर्धारित व्यवस्था की गई है कि मुत्ता विवाह इस स्थिति में ही सही माना जाएगा। उसमें से पहला है, मुत्ता विवाह की संविदा करते समय उसकी अवधि नियत कर दी जाती है। दूसरा है, मुत्ता की संविदा में मेहर का निर्धारण किया जाना आवश्यक है। अर्थात वर्तमान परिप्रेक्ष्य में ये कहा जा सकता है कि मुत्ता विवाह के लिए दो अनिवार्य शर्त हैं। एक तो समय अवधि का निर्धारण कर दिया जाए और मेहर का निर्धारण कर दिया जाए। अब है मुत्ता विवाह के आवश्यक तत्व। मुत्ता विवाह के आवश्यक तत्वों में तीन आवश्यक तत्व हैं। उनमें पहला है, मुत्ता की संविदा करते समय संबंध, समय संबंध की अवधि निश्चित होनी चाहिए, चाहे वह एक दिन, एक वर्ष या कई वर्ष हो सकती है। अर्थात समय अवधि का निर्धारण किया जाना आवश्यक है। दूसरा है, संविदा में मेहर की धनराशि उल्लेखित होनी चाहिए। जब अवधि और मेहर निश्चित होगी तो ही संविदा वैध मानी जाए। अर्थात मुत्ता विवाह की संविदा में अवधि और मेहर निश्चित होने पर ही संविदा वैध मानी जाएगी। नेक्स्ट है, नियमित विवाहों से संबंध यह नियम की पत्नियों की संख्या चार तक सीमित रहेगी। यह मुत्ता विवाह पर लागू नहीं होता है। अर्थात कि मुस्लिम व्यक्ति को इस्लाम के अंतर्गत चार विवाह करने का जो अधिकार दिया गया है उसमें मुत्ता विवाह काउंट नहीं होता है। मुत्ता विवाह एक, दो, चार, छः जितने भी किए जाएँ वो कर सकते हैं। अगर किसी मुस्लिम पुरुष के चार पत्नियां पूर्व में हैं और वो अगर मुत्ता विवाह करता है तो वो विवाह उन चार विवाहों पर कोई इफेक्ट नहीं डालता है। फिर आता है कि मुत्ता विवाह की लीगल वैल्यूज क्या है, इसकी विधिक प्रसंगति क्या है, तो उसके संबंध में कुछ बिंदु दिए हुए हैं कि ये ये इसके लीगल इफेक्ट्स हैं। पहला है, पक्षों के बीच पारस्परिक उत्तराधिकार का उद्भव नहीं होगा। अर्थात जो हस्बैंड वाइफ हैं उनमें मुत्ता विवाह किए जाने पर किसी प्रकार का कोई भी सक्सेशन वगैरह लागू नहीं होगा, कोई उत्तराधिकार का दायित्व या अधिकार उत्पन्न नहीं होगा। दूसरा है, मुत्ता विवाह में विवाह की संतान वैध होती है और माता पिता दोनों से उत्तराधिकार रखती है।
नेक्स्ट है, नियत अवधि की समाप्ति व पारस्परिक सम्मति से या पति पत्नी में से किसी की मृत्यु हो जाने पर स्वतः विवाह विच्छेद हो जाएगा। अर्थात इस ये कब खत्म होगा? जो समय अवधि निश्चित की गई है वो खत्म हो जाए तो सब खत्म हो जाएगा, या दोनों पारस्परिक सहमति, दोनों आपस में कंसेंट कर लें कि म्यूचुअल कंसेंट कर लें कि ये विवाह हम समाप्त करना चाहते हैं तो खत, तो ये विवाह समाप्त हो जाएगा, या दोनों पक्षकारों में से किसी एक पक्षकार की मृत्यु हो जाती है तो उस अवस्था में भी विवाह विच्छेद हो जाएगा। नेक्स्ट है, मुत्ता विवाह में तलाक मान्य नहीं होता है। मतलब हम जब कह माने कि जब ये विवाह ही एक टेम्परेरी विवाह है तो उसमें डिवोर्स की कोई गुंजाइश नहीं है, एक निश्चित अवधि के बाद स्वतः ही समाप्त हो जाएगा। अभी हमने पढ़ा कि पारस्परिक सहमति से, एक पक्षकार की मृत्यु से या समय अवधि के समाप्त होने पर ऑटोमेटिक ही ये खत्म हो जाएगा, इसके लिए डिवोर्स की कोई आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट है, यदि विवाह पूर्ण अवस्था को प्राप्त हो जाए तो पत्नी पूर्ण मेहर की अधिकारिणी होगी, और यदि नहीं हुआ है, प्राप्त हुआ है तो आधे मेहर की अधिकारिणी होगी। अगर मुत्ता विवाह किया गया है और पूर्ण व्यवस्था, पूर्ण अवस्था, पूर्ण अवस्था मतलब सेक्सुअल रिलेशन हस्बैंड वाइफ में कायम हो जाते हैं तो जो मेहर निर्धारित किया गया है वो पूरा मेहर पत्नी प्राप्त करने की अधिकारिणी है, और यदि पूर्ण अवस्था प्राप्त नहीं हुआ है तो मेहर की आधी राशि ही पत्नी प्राप्त करने की अधिकारिणी होगी। नेक्स्ट है, पत्नी निर्वाह वृत्ति की हकदार नहीं होगी। जैसे सामान्यतः हिंदू विवाह हो या मुस्लिम विवाह हो, पत्नी निर्वाह वृत्ति प्राप्त करने की अधिकारिणी होती है अपने विवाह अवस्था में, और हिंदू विवाह में तो आफ्टर डिवोर्स भी मेंटेनेंस प्राप्त करने की अधिकारिणी होती है। किंतु मुत्ता विवाह में पत्नी एक निश्चित राशि प्राप्त करती है उस विवाह के एवज में, इसलिए वो मेंटेनेंस प्राप्त करने की हकदार या अधिकारिणी नहीं होगी। मुत्ता विवाह की अवधि की कोई न्यूनतम सीमा नहीं है, अर्थात कि मुत्ता विवाह की जो टाइम लिमिट है उसमें एक दिन, एक साल या कई वर्ष, कुछ भी कुछ भी टाइमिंग जो सब समय, जो समय सीमा है उसकी न्यूनतम नहीं है, अधिकतम भी नहीं है, लेकिन न्यूनतम भी नहीं है कि कितना, कितने समय के लिए विवाह किया जा सकता है। नेक्स्ट है, मुत्ता ढंग से विवाह पत्नियों की संख्या पर कोई सीमा नहीं लगता। हमने पहले बताया है कि जैसे मुस्लिम व्यक्ति को अपने एक समय में चार पत्नी रखने का अधिकार है, किंतु मुत्ता विवाह उन चार पत्नियों की जो लिमिट है उस पर पाबंदी नहीं लगाता है। मुत्ता विवाह चार से अधिक विवाह भी मुत्ता विवाह किया जा सकते हैं। अगर पूर्व में वो चार विवाह कर चुका है तो भी वो मुत्ता विवाह कर, मुस्लिम पुरुष मुत्ता विवाह कर सकता है। नेक्स्ट है, मुत्ता विवाह की पत्नियों के लिए निवास स्थान का प्रबंध करने का पति बाध्य नहीं होगा। जैसे हमने पूर्व में पढ़ा है कि किसी प्रकार का कोई अधिकार दायित्व उत्पन्न नहीं होता है, तो ऐसे ही मुत्ता विवाह जिस महिला से किया है मुस्लिम पुरुष उसके निवास स्थान के प्रबंध करने के लिए बाध्य नहीं है।
नेक्स्ट है, मुता विवाह की पत्नी निष्ठा भंग के आधार पर जब तक वह पति की इच्छा पर इच्छा पर प्राप्त रहे, अपना मेहर नहीं खोती है, अर्थात मेहर जो निर्धारित किया गया है, वो पूर्णतः प्राप्त करने की अधिकारिणी मुस्लिम विवाह के अंतर्गत मुत्ता विवाह के अंतर्गत होती है। इस प्रकार हम ये कहें कि मुत्ता विवाह एक ऐसा विवाह है जो दो स्त्री पुरुष द्वारा एक निश्चित समयावधि के लिए एक निश्चित मेहर के एवज में किया जाता है। इस तरह का विवाह वर्तमान में शायद कुछ देशों में लागू होगा, लेकिन इस विवाह को भारत जो मुस्लिम संप्रदाय है वो स्वीकार नहीं करता है। मुत्ता विवाह भारत में लागू नहीं है। धन्यवाद।